में तेज़ी से बढ़ती हुई महंगाई और डॉलर की तेज़ी से परवाज़, चाहे उसमें पेट्रोल का इजाफ़ा हो तेज़ी से, चाहे वो इलेक्ट्रिसिटी में इजाफ़ा हो, हर चीज़ में इजाफ़ा है। क्या वजह है, ज़रा थोड़ा सा बताएंगी क्या वजूहात है?
जी डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपका। आपने बड़ा अच्छा सवाल किया। और जो पिछले चार साल मुल्क ने माशी तबाही देखी है, जो अदम मौजूदगी देखी है किसी भी इकनॉमिक विज़न की, और जिस तरह हर शोबे को तबाह किया गया है, ना कोई इकनॉमिक पॉलिसी, ना कोई इकनॉमिक विज़न, ना कोई इकनॉमिक डायरेक्शन। एक खलंडरों का टोला था जिसने मुल्क की मईशत को तबाह किया, मुल्क की मईशत को बर्बाद किया। और यही वो तमाम वजूहात हैं जिसकी वजह से आज जो खमियाजा, और ये आज नहीं, ये महंगाई दो महीने में नहीं हुई, ये सोलह फ़ीसद की महंगाई जो है वो पिछले चार साल से हो रही है। और अल्लाह ताला के फ़ज़ल करम से दो हज़ार अठारह में जिस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ख़त्म हुई थी तो उस वक्त महंगाई की शरह दो अशारिया तीन फ़ीसद थी जो। और उसके बाद अभी आप हालात देखें, डॉलर की प्राइस देखें, जो मुल्क की मईशत का हाल है, मुल्क के अंदर रोज़गार का हाल है, मुल्क, क्योंकि जब वज़ीर आज़म मुल्क का ये कहे कि मैं आटा, प्याज, टमाटर के, आलू के रेट्स को ठीक करने या कम करने नहीं आया हूँ, और चीनी बावन रुपए से एक सौ बीस रुपये किलो ख़वातीन कतारों में खड़े होकर अंगूठों अंगूठे, ये एक तो हमारी मेमोरी जो होती है ना वो बड़ी शॉर्ट टर्म होती है। इसी मुल्क के अंदर रमज़ान के महीने में ख़वातीन कतारें लगाकर, मुल्क अंगूठों पर निशान लगाकर एक किलो चीनी के लिए गर्मी में खड़ी हुई और बावन रुपए से एक सौ बीस रुपये किलो चीनी मुल्क के अंदर बिकी। पहले किल्लत में की गई, उसके बाद एक्सपोर्ट की गई, फिर इंपोर्ट की गई, फिर उसके दौरानिए में बावन से एक सौ बीस रुपये किलो चीनी बिकी। इसी तरह आटे को स्मगल किया गया, पैंतीस रुपये आटा मुस्लिम लीग नून के दौर में अस्सी रुपये नब्बे रुपये किलो तक आटा गया, उसको स्मगल करके जो उसकी आर्टिफिशियल किल्लत की गई। इसी तरह सब्जियां, गोश्त, ये तमाम चीज़ें जो हैं उनका जो महंगाई की शरह है वो आपके सामने है।
ठीक है, ठीक है मरियम साहबा, लेकिन मेरा जो सवाल है वो ये है कि अब आपकी ढाई तीन महीने की हुकूमत है, हम मान लेते हैं, हम मान लेते हैं कि ये आईएमएफ और पीटीआई का जो मुआहिदा था।
उसके बाद मैं आ रही हूँ जी, उसके बाद आईएमएफ के नहीं डॉक्टर साहब, दो ढाई महीने की जो हुकूमत है, जो दो ढाई जो दो ढाई महीने की महंगाई है वो आ, वो दो ढाई महीने की महंगाई नहीं है।
जी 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 जी
मैंने आपको वही कॉन्टेक्स्ट दिया है। और चार साल की नाअहली, नालायकी, चोरी, करप्शन जो है उसकी कोई सिमत ढाई महीने में ठीक नहीं की जा सकती। और लेकिन हमने अल्लाह ताला के फ़ज़ल करम से वो फ़ैसले मुश्किल लिए हैं जिसकी और जो कि आपकी इकोनॉमिक स्टेबिलिटी की सिमत को सीधा करती है।
ठीक है,
और इसके साथ साथ जो पाकिस्तान की आवाम को दरपेश इस वक्त मसाइल हैं, महंगाई और बेरोज़गारी और माशी तबाही से लेकर उन तमाम चीज़ों की एक तो सिमत की डायरेक्शन ठीक करना है, और उसके बाद इंशाअल्लाह इन फैसलों के बाद आसानियाँ होंगी, महंगाई में कमी आएगी। लेकिन ये बात ज़रूर याद रहे कि चार साल का काम गंद हमने साफ़ करना है। चार साल की नालायकी और नाअहली के असरात जो हैं उनको कम करना है, और जो आईएमएफ का कमज़ोर बुनियादों पर जो किया हुआ मुआहिदा था उसकी जो शराइत हैं उन तमाम चीज़ों को हमने पूरी करके दोबारा इंशाल्लाह 2015 की तरह आईएमएफ के प्रोग्राम को रोल आउट भी करना है और ख़ुद इन्हिसारी की तरफ जाना है, एक माशी इस्तेहकाम की तरफ जाना है।
ठीक है ठीक है, ठीक ठीक। अच्छा चलें, ये तो आपने वाज़ेह कर दिया काफ़ी तफसील से। आ, मैं आ जाता हूँ कि लोड शेडिंग ख़त्म करने की क्रेडिट भी आप ही की हुकूमत को जाता है नवाज़ शरीफ साहब के दौर में। फिर हमने देखा कि इमरान खान साहब के दौर में लोड शेडिंग नहीं हुई, आ, बहुत कम नज़र आई। और और उस वक्त भी पीएमएलएन और दूसरी जो लोग थे वो ये कहते थे कि ये नवाज़ शरीफ साहब का तोहफ़ा है, शहबाज शरीफ साहब का तोहफ़ा है। लेकिन क्या वजूहात है कि वो तोहफ़ा इमरान खान साहब के दौर में लोड शेडिंग नज़र नहीं आई, लेकिन ये ढाई महीने में लोड शेडिंग अब 20-20 घंटे हो रही है। तो आप हुकूमत में हैं, ज़रा बताइए क्या वजूहात है?
डॉक्टर साहब, अल्लाह ताला के फ़ज़ल करम से खाली लोड शेडिंग का ख़ात्मा ही नहीं नवाज़ शरीफ साहब का तोहफ़ा है, बल्कि लोड शेडिंग का ख़ात्मा, महंगाई में कमी, तरक्की की शरह छः फ़ीसद तक जाना, सी पैक जो इस ख़ित्ते के लिए नवाज़ शरीफ का तोहफ़ा है, उसके बाद दहशत गर्दी में कमी और फिर किस तरह नेशनल एक्शन प्लान की इम्प्लीमेंटेशन और सूबों का रोल, मुल्क में जितने मोटरवेज़ हैं, जितनी सड़कें हैं, पब्लिक ट्रांसपोर्ट है, ये तमाम चीज़ें नवाज़ शरीफ, शहबाज शरीफ और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का पाकिस्तान की आवाम को तोहफ़ा है। पहली तो ये बात बता दूं, हर चीज़ जो है मुश्किल से आसानी हमेशा आवाम के लिए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और नवाज़ शरीफ ने दी है। और यही वो वजह है कि दो ढाई महीने में जो शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म हैं वो भी सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान की आवाम को महंगाई से छुटकारा, रिलीफ और किस तरह इस महंगाई की सूरत हाल में पाकिस्तान की आवाम को वो रिलीफ दिए जा सकें कि कम से कम बोझ जो महंगाई का है वो उन पर पड़ सके। अब आपने लोड शेडिंग की बात की, बड़ी आपने अच्छी अच्छा सवाल किया। एक तो 2013 और 18 का जो पूरा लोड शेडिंग पावर जनरेशन का एक पूरा अमल से गुजरी है कौम, वो मुल्क के 70 साल में इतनी इकट्ठी जनरेशन नहीं हुई जितनी 13 से लेकर 18 तक के दौर में हुई। और मैंने आज भी यही बात की जब हम काबीना की ब्रीफिंग दे रहे थे कि पाँच साल में तेरह से अठारह नवाज शरीफ साहब ने न सिर्फ ज़ीरो लोड शेडिंग की, अठारह घंटे की लोड शेडिंग को, बल्कि आइंदा आने वाले दस साल के लिए जो एनर्जी विजन है वो देकर गए, मंसूबे शुरू करके गए, फाइनेंशियल क्लोजर्स करके गए, एक एफिशिएंट एनर्जी का निज़ाम पाकिस्तान को देकर गए, डिमांड और सप्लाई का जो गैप था उसको ख़त्म करके गए और आगे भी उन चीज़ों का तयन करके गए जो डिमांड और सप्लाई के गैप को ख़त्म करते हैं। और ये कह देना कि इमरान खान के दौर में लोड शेडिंग नहीं होती थी, मेरे ख्याल में ये आ, सही बात नहीं है। लेकिन ये ज़रूर है कि जो आ, वो मंसूबे जो मोस्ट एफिशिएंट प्लांट्स पर चल रहे थे उनके फ्यूल का बंदोबस्त इनके लोगों ने नहीं किया। और जिस वक्त एलएनजी इनको स्पॉट रेट पे तीन डॉलर चार डॉलर पे मिल रही थी, उसके बाद लॉन्ग टर्म मुआहिदों में मिल रही थी, इन्होंने किसी किस्म की कोई मुआहिदा ऐसा नहीं किया जो इनको किस ये फ्यूल की जो दस्तयाबी है वो इंश्योर कर सके, और जिसकी वजह से वो प्रोजेक्ट्स जो मोस्ट एफिशिएंट पावर प्लांट्स हैं वो फ्यूल की अदम मौजूदगी की वजह से नहीं चल सकते। मोस्ट एफिशिएंट पावर प्लांट्स जो फोर्स्ड आउटेजेस हैं जिसकी वजह से इन्होंने जो मुरम्मत करनी होती है, जो एक मेंटेनेंस की साइकिल होती है, उसको कंप्लीट नहीं किया। और फिर उसके अलावा जो तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि डिमांड और सप्लाई को गैप को देखते हुए जो पावर जनरेशन का अमल है उसको इन्होंने यकीनी नहीं बनाया, जिसकी वजह से आज अगर डिमांड और सप्लाई के शॉर्टफॉल हैं तो ना सिर्फ हम ये कह रहे हैं कि ये ये चार पांच इंतज़ामात करने बड़े इम्पोर्टेंट थे, बल्कि आगे बढ़कर हम वो पाँच छः इंतज़ामात कर रहे हैं और इंशाअल्लाह बहुत जल्द पावर जनरेशन के अंदर भी इजाफ़ा होगा, लोड शेडिंग के अंदर कमी आएगी और दोबारा से वही वादा जो तेरह से अठारह तक नवाज़ शरीफ साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून करके गई थी। और आपको ये भी बताती चलूँ कि साढ़े पाँच हज़ार मेगावाट बिजली शहबाज शरीफ साहब ने पंजाब के अंदर मंसूबे लगाकर तो वो मेन ग्रिड सिस्टम में डाली थी और इंशाअल्लाह जो अभी आगे के हमारे इलेक्शंस तक ये दोबारा से
जी जी। तो क्या एक टाइम लिमिट दे सकेंगी आप आज हमें कि इस इस तारीख तक ये ये अवाम सिसकती मरती अवाम महंगाई से, बेरोज़गारी से, ये बिजली से बच जाएगी इस तारीख तक, जो आपको जो उन्होंने शॉर्टफॉल किया या उन्होंने मेंटेनेंस नहीं की या उन्होंने काम नहीं किया जिसकी बुनियाद।
देखिए, कोई मैं ये ये मैं बिल्कुल वो मैं बिल्कुल मैं बिल्कुल डॉक्टर दानिश वो झूठ नहीं बोलूँगी और कोई ऐसी तारीख नहीं दूंगी जो कि कैटेगोरिक तारीख हो और एक डेडलाइन हो, लेकिन ये ज़रूर कहूँगी कि माशी तौर पर भी जो माशी इस्तेहकाम और ख़ुद इन्हिसारी है उसका अमल शुरू हो चुका है।
जी जी।
एक सही सिमत जिसकी तरफ आपकी इकोनॉमी को जाना चाहिए और फिर जो चार्टर ऑफ इकोनॉमी शहबाज शरीफ साहब का विज़न है जिसके अंदर ऐसी रेड लाइंस जो कि जिस तरह कॉन्स्टिट्यूशन की रेड लाइंस।